स्पश्टिकरण अकेली रहती थी पर अब उनके परिवार की कहानी सुनो दादी मा बहुत समझदार थी उनके घर के आंगन में बरगत का एक पेड था जिस पर गौसले में चिडिया रहती थी चिडिया का नाम नीलू था दादी मा की एक और साथी थी जिसका नाम था चिंकी नीचे बिल में रहती थी, तो यह दोनों थे दादी मा की परिवार चन, चिडिया और चुहिया, यह दोनों जब खुश होती, तो दादी मा भी खुश होती, जब वह दुखी होती, तो दादी मा भी दुखी होती, थंडी के दिन थे, चिडियाने अंडे दिये, जिसमें से दो चोटे-चोटे सुन्दर-सुन्दर बच्चे निकले, चीनू और मीनू, फिर चिंकी की भी दो बेटे होए, दादी मां सबका खयाल रखती, चारो बच्चे घर में दोडते हसते खिल-खिलाते, खेल-खेल में लडते भी थे, दादी मां उन्हें समझाती थी, कि बच्चों लडो नहीं, एकता से रहना चाहिए, तभी तो कहते हैं, एकता है जहां, खुशाली है वहाँ, ऐसे ही उनके खुशी-खुशी दिन कट रहे थ एक बार एक संकट आ गया, चिडियों में मातम छा गया, हुआ यह था कि नीलू दाना चुगने चली गई, संग बच्चों को भी ले कर गई, अन्य चीडे चिडिया भी उनके साथ गई, खली हानों में धान की फसल लहरा रही थी, सूरज की किर्णे धल रही थी, चिडिया दाना चुग रही थी, आचानक मुन्मुन को ध्यानाया, उसने विदाली, सबको टाटा बाय कहे कर वह उटने लेगी, लेकिन वह उलच कर रह गई, आरे मैं तो फस गई, वह चिल्ला नीलू ने उसकी पुकर सुनी, दूसरी चिडियों ने भी सुनी, नीलू के पास जाने तो वह भी उट नहीं पाई, तब वह समझ गई कि वह सब उलच गई हैं बहे लिये के जाल में, बहुत प्रैतन के बाद भी वह नहीं निकल सके, सब उदास हो गई, घर जाने की उम्मि खत्म हो गई, गर पर बच्चों का खयाल आने लगा, सब रोने लगे, नीलू, टीनू, मिनू एकदम शान थे, उन्हें भी चिंता लेकिन उन्हें दादी मा की सीख याद आई, उन्होंने सब को एकता की बात सुनाई, और कहा कि एकता तुम सब में हैं, पर हम लड नहीं र कि हम हार गए हैं, चाहे कितनी एकता रखो, लेकिन हम कुछ नहीं कर पाएंगे, मिनू बोली, बस इतने से डर गई, हम जरूर जितेंगे, एकता की ताकत जरूर लगाएंगे, मुन्मुन ने कहा, कैसी होती है एकता की ताकत, तीनों ने समझाया, कि एकता से हमें मुक्ति मि सकती है, मिनू ने कहा, कि मेरे एक, दो, तीन, चार कहने पर सब एक साथ उड़ेंगे, और एक ही तिशा में उड़ेंगे, सब तयार हो गए, मिनू बोली, एक, दो, तीन, चार, सब ने पंख फैलाये, और जाल के साथ उठने लगे, उनके मन में आशा और विश्वास की उम अजब शक्ती होती है, बहलिया, बस देखता रह गया, सोच रहा था, चिडियों ने यह क्या कर दिया, पर वह बेचारा क्या करता, एकता के आगे हार गया, सारे उड़कर दादी मा के घर पहुँच गये, दादी मा चिंता में बैठी थी, पिंकी की आखों में भी आसू थे उसके बच्चे भी उदास्ते, अचानक आंगन में आवाज सुनाई दी, सब ने देखा बहुत सारे पंची जाल में फसी हुए थे, उनमें नीलू, टीनू, मीनू भी थे, उनका हाल बहुत ही विचित्र था, वह सारे आंगन में उत्रे, चिंकी और दादी मा दोनों वहां पहुँची, और दादी मा ने कहा, बहुत देर से आई हो आज, सब ठीक तो है ना, नीलू ने पूरा हाल दादी मा को सुनाया, और बताया कि कैसे पंचियों की तोली यहां तक पहुँची है, दादी मा ने कहा, तीनों और मेनों समझधार हैं, तभी तो तुम सब की जान ब पचाई है, फिर नीलू गोली, एक तो हम सब हैं, पर क्या करें, अब हम बच जाएं, ऐसा कोई जतन कैसे करें, दादी मा ने संजाया, फिर से एकता का पाठ, एकता पंचियों की पश्यों के साथ भी होनी चाहिए, एक बात हमेशा ध्यान रखो, एक और एक ग्यारा होते है अपनी जिजग को दूर रख कर चिंकी से मदद की याचना खरो, वह तुम्हें बंधन से मुक्त करेगी, और जाल भी काटेगी चिनु मीनु ने कहा, मौसी बच्चों को बुलाओ, सब मिलकर हमें बच्चाओ, चिंकी ने अपने बच्चों के साथ मिलकर जाल को दांतों से कुतर डाला, और सारे चीडे चिडियों को आज़ाद कर दिया चिनु मीनु सब मुस्कुरा कर खेलने लगे, दादी मा की सीख रंग लाई, सब ने एक ताकी दुहाई दी, और साथ मिलकर कहा, अंत भला तो